मिलेगी। बेस्ट नोट्स मिलेंगे, बुक्स कहाँ से हम तुम्हें दे पाएंगे। बुक्स की टोटल कॉस्ट ही चार साढ़े चार हजार रुपए से ऊपर की है। हाँ, आप हमारी वेबसाइट W W dot Ojaank dot com पे जाके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, वहां वेबसाइट पे पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पीडीएफ है वहां पे, ठीक है। अब जरा हम यहाँ पे ध्यान देते हैं कि क्या चीज है। हमारी तरफ से जो एसेंशियल नोट्स होंगे वो आपको मिलेंगे। अब मैंने कहा इसमें दो तरीके से इस ग्लास को आप देख सकते हैं। क्या कैसे देखोगे, ये ग्लास क्या है अब आप मुझे बताओ, ठीक है। ये इसी ऐप पे क्लास पड़ी हुई है और नहीं होगा तो लिंक वो यूट्यूब पे भी पड़ी हुई है, ओजा I S with Ojaank sir के, दोनों जगह वो क्लास चल रही है। तो शुरुआत में दो तीन क्लास मैं यूट्यूब और ऐप दोनों पे लेता हूं ताकि बच्चों को कोई दिक्कत ना हो, जैसे वो इकोसिस्टम से परिचित होने में। अब जरा ध्यान से, अब मैं जो पढ़ाने जा रहा हूं कि what is history, history क्या है, बड़े ध्यान से सुनना और समझने की कोशिश करना। ये तुम्हें बुक्स में कोई नहीं बताएगा क्योंकि हिस्ट्री इतिहास की सबसे बड़ी साजिश है और हम भारतीयों के साथ तो बहुत गंदी साजिश है। तो एक ऑफिसर को हिस्ट्री क्यों पढ़ाई जाएगी ये मैं तुमसे आज डिस्कस करूंगा, बहुत तुम्हें ध्यान से समझ में आएगा। तो ये ग्लास है, आधा हाफ है आधा फुल है, ठीक है। अब दो दृष्टिकोण है। अब आप क्या बताओगे, जैसे हाफ फुल हाफ पैकेट। अगर तुम कहोगे आधा भरा है तो इसका मतलब आधा खाली भी तो है, तो आधा फुल है, जैसे तुम बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड शो कर रहे हो, बचपन से कहानी सुनाई गई है। लेकिन हाफ क्या है, क्या ये हाफ एम्प्टी नहीं है? मुझे बताओ, क्या ये गलत है डाटा, राइट? तो क्या होगा, ये आधा भरा है आधा खाली है, राइट और रॉन्ग मुझे बताते जाओ। सबसे पहले जब भी कोई कहीं भी पढ़ो, जो सब्जेक्ट पढ़ो पहले पूछो कि मुझे ये क्यों पढ़ाया जा रहा है, मुझे हिस्ट्री क्यों पढ़ाई जा रही है, और जो पढ़ाया जा रहा है वो है क्या बेसिकली, या केवल तुम डाटा रटने के लिए आए हो तो यूपीएससी सॉरी तुम्हारा नहीं है, ये बात याद रखना, यूपीएससी तुम्हारा नहीं है, क्लियर है? तो क्या हुआ, आधा खाली आधा भरा है। अब जरा ध्यान समझना, इसका मतलब है अगर मैं तुमसे कहूं कि हिस्ट्री कुछ और नहीं है, सिर्फ एटीट्यूड या नजरिया है, पर्सपेक्टिव है। पर्सपेक्टिव मतलब हम इसको किस एंगल से दे रहे हैं, देख रहे हैं, किस एंगल से इसको देख रहे हैं, फुल या हाफ, और दोनों अपनी जगह सही है कि ये फुल है या एम्प्टी है, आधा हाफ एम्प्टी है, बताइए आप मुझे, ये दोनों सही है। सवाल है कि इतिहास में कोई एविडेंस, और ग्लास क्या है, एविडेंसेस हैं, एविडेंस। तो इसको आप बोलते हो पॉजिटिव एटीट्यूड और इसको बोलते हो निगेटिव एटीट्यूड। किसके लिए निगेटिव और किसके लिए पॉजिटिव? मान लो अंग्रेजों ने हमारा इतिहास लिखने की कोशिश की, तो कभी वो क्या तुम्हारे पक्ष में लिखेंगे? वो तुम उस, उन्होंने तुम्हारा पूरा देश कॉलोनी बना लिया। अब मुझे तुम बताते जाना, उन्होंने तुम्हारे देश को कॉलोनी बना लिया, उन्होंने तुम्हारे ऊपर अपनी सुप्रीमेसी स्थापित की, सारा का सारा तुम्हारा रिसोर्स नोच के लेके चले गए, तुम्हें गुलाम बनाया, भारत के जो है ऊपर आक्रमण किए, भारत का सारा संसाधन नोच के लेके गए। तो जब वो तुम्हारा इतिहास लिखेंगे, एविडेंस तुम्हारे सामने रखेंगे, तो वो क्या तुम्हारा दिखाएंगे कि भारतीय लोग कितने महान थे, ये बताएंगे। मेरे साथ इन्वॉल्व हो जाओ डिस्कशन में, अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात शुरू हो रही है। क्या वो बताएंगे कि भारतीय लोग बहुत महान थे, उनकी भाषा बड़ी महान थी, वो लोग बड़े जो है आर्य सभ्यता बड़ी श्रेष्ठ सभ्यता थी, क्या वो तुमसे ये कहेंगे?
या वो कहेंगे अरे ये तो काले असभ्य लोग हैं, गुलाम बनने के लिए आए हैं, इनको तो ज्ञान ही नहीं है, जादू टोना जानते हैं खाली, ये सपेरों का देश है, ये गरीब लोग हैं, ये तो नेशन थे ही नहीं, इनके यहाँ तो कोई ज्ञान विज्ञान ही नहीं है, इनका तो कोई यहाँ तक की बोल दिया कि हमारी कोई भाषा लिपि तक नहीं है, ये तक उन्होंने बोल दिया हमारे बारे में। जो वेदों का रचयिता है उसको भी इन्होंने कह दिया अरे इनकी तो कोई लिपि नहीं है, ये तो लिखित भाषा का प्रयोग नहीं। इतने में एडवांस थे, इतने में एडवांस थे, तो उन्होंने हमारे इतिहास को कैसे रखा? निगेटिव अप्रोच के साथ रखा कि एम्प्टी है ग्लास। तो इसका सीधा सा मतलब है कि इतिहास पर्सपेक्टिव है, हम इसको कैसे देखते हैं। और किसी भी राष्ट्र को, किसी भी नेशन को आगे बढ़ने के लिए अपने लोगों के इमोशंस की जरूरत पड़ती है, और ये इमोशंस हमें हिस्ट्री में मिलते हैं। जैसे हमें क्यों मॉडर्न इंडिया पढ़ाया जाता है, क्यों हमें आधुनिक भारत या स्वतंत्रता आंदोलन क्यों पढ़ाया जाता है? इसलिए क्योंकि एज एन ऑफिसर हम इससे प्रेरणा ले सके कि कैसे हमने जन आंदोलन क्रिएट करके लोगों की ताकत का इस्तेमाल करके हमने अंग्रेज नाम के दुश्मन को हराया था। तो भारत में आज भी बहुत सी दिक्कतें हैं, गरीबी है, अशिक्षा है, गंदगी है, तमाम तरह की दिक्कतें हैं, जिनसे अगर हम लड़ते हैं तो हमें इसके लिए लोगों के भागीदारी की जरूरत पड़ेगी। क्लियर है? तो बड़े ध्यान से समझना, नहीं तो ये मामला निकल जाएगा। बहुत से लोग हिस्ट्री को समझ ही नहीं पाते कि हिस्ट्री है क्या। तो हिस्ट्री क्या है? पर्सपेक्टिव, एक नजरिया है, पहला जो सेगमेंट है। और नजरिया क्या है? अभी तक हमारे सामने जो इतिहास रखा जाता है वो अंग्रेज और वो लोग जो इंग्लिश मेंटेलिटी के साथ बहुत ज्यादा इंडल्ज हो चुके हैं, जो मानते हैं कि हिंदुस्तानी बेकार है, उनका कुछ नहीं हो सकता, वो उसी बात का समर्थन कर देते हैं, वो उसी बात का समर्थन कर देते हैं। यहीं पर सबसे ज्यादा मामला गड़बड़ हो जाता है। लेकिन हिस्ट्री नजरिया है, इसके आगे क्या, ये भी समझना बहुत जरूरी है। सो लेट्स राइट डाउन, चलिए हम लिखते हैं इसको। व्हाट इज हिस्ट्री, इतिहास क्या है? तो हमने पहला चीज देखा, दैट इज ये एक नजरिया है। दूसरा हम देखते हैं कि जैसे हमारा रेत है, आपने कई बार रेत देखा होगा, तो इस पे क्या होता है, जब हम पैरों के निशान लेके चलते हैं तो धीरे धीरे इस पे निशान बनते चले जाते हैं, ठीक है। तो जैसे कोई पदचिन्ह है, कोई फुटप्रिंट है, तो इतिहास, अब इसको थोड़ा ध्यान से समझो, थोड़ा फिलोसफिकल बात कर रहा हूं, मजे से समझना कि इतिहास, ये रेत जो है इसको समय मान लो, ये समय का टाइमलाइन है। तो समय पर जो हमारी यात्रा है, जो इंसान बनने की हमारी यात्रा है, इतिहास किसका लिखा गया? इतिहास हम अपना पढ़ते हैं ना, या बंदरों का पढ़ रहे हैं, चिंपांजियों का पढ़ रहे हैं, गोरिल्ला का पढ़ रहे हैं, या जिराफ का पढ़ रहे हैं? हम अपना इतिहास पढ़ रहे हैं। हमने कैसे साम्राज्य स्थापित किया, कैसे हमने लड़ाइयां लड़ी, कैसे मानव ने क्या क्या किया, कैसे अपने एम्पायर बनाया, कैसे कैसे समय बदला, कोई पावरफुल हुआ, कोई नहीं, नॉन पावरफुल रहा। तो बेसिकली ये जो समय है, बड़े ध्यान से सुनना, किसी को समझाना पड़े तो समझा देना अच्छे से। तो इस समय की रेत पे जो मानव के विकास की यात्रा है, जो ह्यूमन जर्नी है, on the timeline, historical timeline, वही हिस्ट्री है। यानी फुटप्रिंट्स हैं, फुटप्रिंट्स ऑफ our journey. किसकी जर्नी? हमारी जर्नी। एक समय हम ऐसा था कि जहाँ पत्थरों से रगड़ के हमने जो है आग की खोज की कि आग ऐसे जलती है, हमने पहिए का आविष्कार किया, और धीरे-धीरे हमारी जर्नी में हम क्या करते हैं, एक्सप्रेस वे, तेजी से चलने वाली गाड़ियाँ, हो सकता है आज से 100, 200, 300 सालों बाद हमारी उड़ने वाली गाड़ियाँ, हमारे लिए इनविजिबल चीजें, या हम दूसरे ग्रहों को यहीं से ट्रांसपोर्ट करके यहाँ से वहाँ पहुँच जाए, हमारी जर्नी और एडवांस हो जाएगी। सो ये जो सारे फुटप्रिंट हैं जो हम पास्ट की तरफ देते हैं, हम यहाँ तक कैसे पहुँचे कि पत्थरों से रगड़ के आग जला के हमने मांस को पकाना सीखा, हमने पहिए का आविष्कार किया, हमने पक्षियों को देखकर उड़ने की तमन्ना की, हमने घरों में रहना सीखा, हमने हथियार बनाना सीखा, चाहे वो पत्थर से ही बनाना सीखा हो, राइट। और वहाँ से हमारी जो आज की प्रेजेंट जो हमारे एडवांसमेंट है, ये पूरी जर्नी का जो लेखा जोखा, जो अकाउंट है, उसी को हिस्ट्री कहते हैं, उसी को हिस्ट्री कहते हैं। और हिस्ट्री में जैसा मैंने बताया, how we see the things, हम चीजों को कैसे देखते हैं, लिखते चल रहे हो, इसको बोलते हैं L W M I notes. एक वर्ड से दूसरा वर्ड निकलता है इसमें, इसको बोलते हैं less word more information type notes. लिख लिया? अब जो तुमसे बात करने जा रहा हूँ वो बड़ा गहरा है। हम इतिहास को देखते कैसे हैं, how to read history, यानी अब बड़े ध्यान समझना कि इतिहास को पढ़ना कैसे है, how to read history, इतिहास को पढ़ना कैसे है, राइट। लिखो, इतिहास को दो तरीके से पढ़ा और देखा जाता है, हिस्ट्री।